36 गड में कोला घोटाले और मनी लॉंडरिंग केस में जेल में बंद पूरु वसीयम भूपईश पकिल की उप सचिव रही सौम्या चौरसिया की जमानत अरजी पर हाई कोट ने अंतरिम राहत देने से इंकार कर दिया है तो वहीं इस मामली में प्रवर्तन निदेशाले को नोट ज़ारी कर जवाब मांगा गया है केस की अगली सुनवाई ग्रिश्म काली नवकाश दस जून के बात की जाएगी तो वही सौम्य चौरसिया की तरफ से पैरवी कर रहे है एड्वोकेट हश्वर्धन परघनिया के साथ ही दिल्ली के सुप्रिम कोट के एड्वोकेट ने ऑनलाइन पैरवी की उन्होंने सौम्य चौरसिया को अपने बच्चों की परवरिश के आधार पर जमानत मांगी है लेकिन जस्टिस एन के व्यास ने अंतरिम राहत देने से इंकार कर दिया वही 36 गड़ में कोईला घोटाला केस में योडबलू की रिमान पर निलंबित आईस रानू साहू और सौम्या चौरसिया चार दिन की रिमान पूरी होने के बाद आज दोपहर राइपूर के स्पेशल कोट में पेश किये जाएंगे योडबलू की टीम फिर से आज दोनों की रिमान लेने की कोशिश करेगी न्यू वीडियोज की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूस को और बेल आइकन को दबाएं ये हैं इंदू ब्राटकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन न्यूस हर पल, हर शन, हर सच